इस्राइल का लेबनान में जमीनी ओपरेशन कदाम उल्टा पढ़ता नजरा रहा है। दक्षिन लेबनान में घुसकर बड़ा जमीनी ओपरेशन शुरू कर दिया। हिजबुला की कमर तोड़ने के लिए इस्राइली सीना ने हिजबुला के ठेकानों को तबहा करना शुरू किया। हलांके शुरू आती सफलताओं के बाद अब इस्राइल के एक के बाद एक दाव गलत साबित होते दिखाई पर रहे हैं। दरसल मिडल इस्ट में छड़ी जंग के बीच इस्राइली सीना पर लेबनानी लड़ाकों के हमले बढ़ गए हैं। हिजबुला लेबनान के अलग-अलग ठेकानों से इस्राइल पर आग बरसा रहा है। उत्री इस्राइल पर रोजाना भयंकर हमले करने वाले लड़ाके अब सेंट्रल इस्राइल और राजठानी तेल अवीव तक को देहलाने लगे हैं। हाल में लड़ाकों ने इस्राइल की जासूसी एजिंसी मुसाद के मुख्याले के पास एक इस्राइली बेस पर रोकेटों से हमला किया। वहिदक्षनी लेबनान में दाखिलोई इस्राइली सेना पर भी लड़ाके घात लगा कर हमला कर रही हैं। ताज़ा आंक्रों की माने तो अब तक 25 से ज्यादा हाई रेंक वाले अधिकारियों और सानिकों की मौत हुई है जबकि 130 से ज्यादा जवान घायल भी हुए है इनी हमलों की बीच अचानक से अमेरिकी सेंट्रल कमांड के कमांडर जनरल माइकल कुरिल्ला ने इसराइल पहुँचे जहाँ उन्होंने इसराइल के चीफ ऑफ जनरल स्टाफ और बाखी कमांडरों के साथ मौजूदा हालात पर बात की अमेरिकी कमांडर का इसराइल दौरा इसराइली सुरक्षा के मुद्दों से जुड़ा बताया गया इसमें एरान और उतरी मोचा यानि लेबनान पर खासा जोर दिया गया इसके लावा इसराइल और अमेरिका के बीच शेत्रेस्थरता और सेनाओं के बीच तालमेल को मजबूत करने पर जोर दिया गया माना जा रहा है कि इसराइली सेना ने लेबनान में अपने ओपरेशन को शुरू करने में जल्दबाजी दिखाई जिसके चलते इसराइली सेना को शुरुआती फेज में ही बड़े जटके लगने शुरू हो गए है यही वज़ा है कि इसराइल अपने लेबनान आपरेशन को सफल बनाने के लिए अमेरिका का साहरा लेने को मजबूर हो रहा है नेहाज़ा अमेरिकी कमांडर ऐसे नाजुक वक्त पर इसराइल पहुँचे हैं जब इसराइली सेना लगातार लेबनान में जंग का बिगुल बजा कर पिछड़ती आ रही है दक्षणी लेबनान के कई लाकों से हिजबुला ने इसराइली बलों को पीछे ख़देर दिया है इतना ही नहीं हिजबुला ने कई लाकों से इसराइली सेना को पीछे हटने के लिए भी मजबूर किया है गरतलबे की इसराइल मिडल इस्ट में साथ मूर्चों पर एक साथ जंग लड़ रहा है इरान समर्थे तो उसके प्रॉक्सिगुट लगातार इसराइल को जंग में उलजा रही है डिफेंस एक्सपर्ट की माने तो इसराइल को कूटने ते किस तर पर बड़ी बढ़त तो मिली है मगर मिडल इस्ट के मौजुदा हालात में कोई खास सफलता नहीं मिल पाई इसराइल लगातार प्रॉक्सिगुटों के जाल में फस्ता जा रहा है पिछले इसराइल और हिजबुला के लिए जंगो को देखा जाए तो हिजबुला के पीछे हटने की संभावना काफी कम ही है लेबनान में इसराइल की बंबारी से भारी तबाही देखी गई है हलांकि गाजा की तरह अभी लेबनान पूरी तरह बर्बाद नहीं हुआ है ऐसे में ये देखना काफी एहम रहेगा कि इसराइल लेबनान को गाजा समझ कर कोई बड़ी भूल तो उन नहीं कर रहा लेबना में